आज मैं आपको एक horror short film, asymmetry, explain करने वाला हूँ ये अल्टर की एक story है इस short film की link मैं description में डाल दूँगा यार आपको देखने हैं तो आप देख सकते हो मैं जो videos डालता हूँ, जो movies की होती है ये एक एक दिन के बाद आने वाली है तो बीच बीच में ये short films की stories में डालता रहूँगा मुझे बहुत सारी request आई है questions और answers के लिए तो आप अपने questions comment में लिख सकते हो वैसे भी मैं community post करने वाला हूँ तो वहाँ भी आप बता सकते हो जल से जल हम वीडियो लाएंगे तो आप वीडियो पर focus करते है ये जो हमारी फिल्म है A cemetery एक serial killer के बारे में है movie start होती है और मैं एक quote आता है इसमें लिखा होता है कि मुझे beauty बहुत पसन है मुझे सब कुछ perfect पसन आता है ये बहुत ही गलत है क्योंकि आप कभी भी satisfied नहीं हो सकते movie start होती है और एक लड़का और लड़की हमें street से जाते हुए दिखते है ये लंडन की एक colony है ये दोनों आज Bible sale कर रहे होते है अपना message और religion सब को समझाना चाते है इसी वज़े से ये door to door जा रहे है और सब को ए Bible sale करते है लड़की आज frustrated है इनकी बात इनका message आज किसी ने भी नहीं सुना है इसका friend ही से कहता है कि और एक घर हम try करते है शायद यहाँ कुछ सुनने वाला हो इसकी इच्छा नहीं होती है पर फिर भी ये मान जाती है ये door कट कड़ाते है और वहाँ से एक well dress आदमी बाहर आता है ये बहुत ही well married होता है ये दोनों जब कहते हैं कि उसे disturb करने के लिए sorry है पर ये कहता है कि कोई भी problem नहीं है इनसे बहुत ही अच्छी तरीके से पेश आता है ये फिर इसे कहते हैं कि क्या आप what पर believe करते हो ये कहता है कि please अंदर आजाओ यानि कि बिल्यू करता है और एक smile देता है अंदर आने से पहले इन्हें अपने shoes बाहर निकलने के लिए कहता है इस लड़की से बहुत अच्छी खुश्बूई से आती है ये पुछता है कि बहुत ही अच्छा वर्फे में ये कौन सा है कहती कि मेरे husband ने मुझे दिया था इसका नाम बताती है इस homeowner को लगता है कि चो लड़का इस लड़की के साथ है यही उसका husband का पर ऐसा नहीं होता ये अंदर जाते हैं और सब बैठते हैं इन्हें जरा awkwardness होता है ये awkwardness दूर कराने के लिए एक दूसरे को introduce करा देते हैं यहाँ पर लड़की कहती है कि आज लोगों को सुनने के लिए कुछ time ही नहीं होता homeowner कहता है कि लंडन की life है ऐसी है सब लोग busy होते है ये लड़की कहती है कि आज तुम हमारी सुन रहे हो ये हमारी लगी है homeowner creepy हुई आवाज में कहता है कि ये तो है यहाँ पर बहुत ही awkwardness हमें इस situation में दिखती है इस awkwardness को दूर कराने के लिए homeowner कहता है कि तुम आए हो मुझे तुम्हें चाय ओफर करने चाहिए थी मैरे manners का है वो फिर उट जाता है और चाय रेडी करता है इस चाय में वो ड्रग्स मिला देता है जिससे ये दोनों बेहोश हो जाए चाय पीते पीते बाइबल वो डिसकस करने लग जाते है इस homeowner का favorite part वो होता है जिसमें God devil के बारे में बात करता है चाय नहीं पी रहा होता तो ये दोनों पूछते है कि तुम क्यों नहीं पी रहे ये कहता है कि चाय जब मैं पीता हूँ तो मुझे ज़रा अलग महसूस होता है ज़्यादा चाय मेरी सहत के लिए सही नहीं है ये लड़की भी relate करती है और कहती है ये मेरे साथ बेह सही होता है ये शुगर की वज़े से होता है ये कहकर और एक शुगर का क्यूब वो ले रही होती है पर ये home owner उसे रोक लेता है जो कहता है कि मैं तुम्हें ये नहीं लेने दूँगा यहाँ पर situation बहुत ही creepy है यह awkward silence है पर फिर भी है चाय पीते है इसके बाद यह दोनों बेहोशो कर वही गिर जाते है और हमें दिखाये जाता है कि home owner एक serial killer है इन दोनों को अपनी lab में हो लेकर जाता है वहाँ पर इन दोनों को मार कर इनकी skin निकाल कर इनके अंदर सब भूसा विगरा भर कर उन्हें और stuff कर देता है इन दोनों के skin के भी खराब ना हो इसलिए इस पर work करता है इन दोनों के सही से पुतले हो बना देता है और एक room में जाकर रखाता है जब हम इस room को देखते है तो यहाँ बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोगों के साथ यही हुआ है अगले कुछ scene से में हमें दिखता है जो भी लोग यहाँ इसके घर पर आते हैं और इसे कुछ sale करना चाते है इन सब लोगों को मार डालता है थोड़ी दिनों बात एक आदमी इसके डोर पर आता है उसे कहता है क्या तुम इस लड़की को जानते हो होम अनर कहता है कि हाँ थोड़ी दिनों पहले यह आई थी यह कहता है कि मुझे सही से याद नहीं आ रहा क्यों ना तुम अंदर आ जाओ हस्बन को अंदर बुलाता है और कहता है क्यों तुम्हारे लिए टी बनाता हो, मुझे तब तक सब कुछ याद आ जाएगा हस्बन कहता है कि मुझे ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से मुझे बता दो कि तुम्हें क्या पता है और इसके बाद मैं यहाँ से चला जाओंगा होम ओनर टी के लिए इंसिस्ट करता है हस्बन को घर में उसकी वाइफ का स्मेल भी आता है यह इसके बारे में पूछता है, तो होम ओनर कहता है कि मेरे मदर का परफ्यूम है, वो अभी भी यहाँ आई थी वो परफ्यूम का नाम भी लेता है उस लड़की ने परफ्यूम का नाम बताया था और यही इस परफ्यूम का नाम है तो हस्बन को ज़्यादा शक नहीं जाता जब यह हस्बन लिविंग रूम में आता है होम ओनर अब इसे भी काटने वाला होता है पर हस्बन जिन्दा है उसके हाथ धरतर आ रहे है यानि कभी भी होश में आ सकता है हमें लगता है कि अब इन दों में फाइट होगी पर यह ओनर उसे मार डालता है यह ओनर हस्बन को जब काट रहा होता है तब उसके पास एक locket उसे मिलता है इसके बाद homeowner tub में है husband का हाथ उसने काट लिया है और इस हाथ में cigarette रखकर cigarette वो पी रहा है बाट टब में पानी की जगा खून है husband का जो locket था ये उसने DB में बंद करकर रखा है कुछ murder याद रखने के लिए उनकी चीज़े वो DB में बंद करकर रख देता है यहीं movie end हो जाती है इस movie में हम देखते है तो जो serial killer है ये बहुत ही well-dressed है well-mannered है सही से बात ही करता है पर फिर भी इनकी conversation में कुछ awkwardness है जब लड़की से बात कर रही थी तब इसे पता चल गया था ये कुछ awkward है ये killer ने इसे शुगर लेने से मना कर दिया था इनके बीच में सही से बात करने के लिए कुछ चीज़े नहीं थी इस killer devil पर बिलीव करता है ये उस लड़की और लड़की को पता था पर सिफ उसका respect करने के लिए उसके साथ बेटे हुए थे ये गलती उनके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हुए मुवी के official statement देते हुए डारेक्टर ने भी यही कहा है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रू कर दिजएगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल से subscribe कर दिजए और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमड़ी के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये कर दो बहुत सकति मैं फिर से ता nut ुप झाल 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 प्रणाद प्रणाद प्रणा करदें